हेलो व्हाट्सअप गाइस, क्या हाल है तुम लोगों का। तो मेरा नाम है फीनिक्स एंड तुम लोगों का स्वागत है Pokemon the last fire red version के गेम प्ले के पार्ट 21 में। तो ब्रो अभी मैं करेंटली हूँ वेरमिलियन सिटी के पोकेमोन सेंटर में एंड मैं आज जाने वाला हूँ भाई रूट 10 में। उधर मुझे मिलना है ब्रैंडन से, उसने मैसेज किया था कि वो मिलेगा मुझे उधर। एंड ब्रो लास्ट एपिसोड में मेरे साथ क्या हुआ था मैं तुम्हें एक बार रिकैप दे देता हूँ। तो ब्रो लास्ट एपिसोड में मैं इस डिगलेट केव से गया था रूट 2 में प्रोफेसर ओक के एक आईडी से मिलने। वो मुझे एक चीज़ देना वाला था, लेकिन वो, वो चीज़ को उसने, उस आइटम को उसने भाई कहीं पर खो दिया था या खो दिया है रूट 10 में। तो शायद मुझे रूट 10 में मिल सकता है। वो आइटम है एक टीएम है ब्रो, फ्लैश एच एम मूव है वो। वो मूव से ही मैं जा सकता हूँ भाई आ, आ, रॉक टनल से होते हुए। ओ ब्रो मुझे कुछ चीज़ें ख़रीदना था। मैं एक काम करता हूँ, पोकेमोन मार्ट में जाता हूँ एंड कुछ चीज़ें ख़रीद लेता हूँ। सुपर पोशन एंड मुझे रिपेल एंड रिवाइव ख़रीदना है कुछ। तो चलो फिर बाई करते हैं ब्रो। सुपर पोशन किधर गया? हाइपर पोशन है ब्रो इधर, तो मैं हाइपर पोशन ख़रीदता हूँ सीधा। तो मैं 28 हाइपर पोशन ख़रीदा एंड कुछ रिवाइव भी ख़रीद लेता हूँ मैं। तो कितना रिवाइव करूँ ख़रीदूँ? वैसे मेरे पास 14 रिवाइव है, तो इतने में से तो काम हो जाएगा। मुझे कुछ रिपेल ख़रीदना चाहिए, तो भाई मैं मैक्स रिपेल ख़रीदने वाला हूँ। तो मैक्स रिपेल मैं ख़रीदूँगा 20, इतना काफ़ी होगा, ठीक है। एंड कुछ चीज़ें भी बेचना है मुझे, बेच दूँ क्या मैं कुछ चीज़ें? तो चलो बेचना स्टार्ट करता हूँ। सबसे पहले तो मुझे बेरीज़ बेचना है। वैसे बेरीज़ का ज़्यादा मिलेगा नहीं मुझे प्राइस, तो मैं बाद में बेचूँगा ये सारे बेरीज़। ये स्टार डस्ट को बेचता हूँ, ये किसी काम का नहीं है। स्टार डस्ट 1000 मिल गया भाई इसका। स्विफ्ट विंग, इसका क्या करूँगा? ये फ्लाइंग टाइप मूव को पावर देगा, स्पीड बढ़ाएगा, इंक्रीज़ कराएगा भाई। रहने दो, मैं बाद में बेचूंगा कुछ चीज़ें। तो वेरमिलियन सिटी को तो मैंने पूरा एक्सप्लोर करके ख़त्म कर दिया है। तो अब चलो निकलता हूँ मैं इधर से। एंड मैं तुम्हें अपना टीम के सारे, अपने पार्टी में जितने भी पोकेमोन हैं उनको दिखा देता हूँ। ये सारे मेरे टीम में है ब्रो। पिकाचू, ग्रेनिंजा, सिंड्रियस, सिंड्रिस, Charmeleon, Riolu, Riolu and Dragonair and Greninja. ये अपना ग्रीनिंजा ना ब्लैक ग्रीनिंजा है, शाइनी ग्रीनिंजा है bro. Water and dark type है इसका। तो चलो भाई चलते हैं, वेरमिलियन सिटी से निकलते हैं एंड रूट 10 में चलते हैं। तो मैं मैक्स रिपल यूज़ कर लेता हूँ इधर। ओके मैक्स रिपल किधर है ब्रो? सबसे नीचे होगा शायद मैक्स रिपल। किधर गया ब्रो? ये रहा, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ते हैं। एंड मैं सुरेलियन सिटी में थोड़ा सुरेलियन सिटी में मैं जाने वाला हूँ क्योंकि मुझे एक बाइक चाहिए। तुम्हें अगर याद हो तो आ, क्या नेम था भाई, प्रोफेसर, अरे प्रोफेसर नहीं भाई, वर्मिलियन सिटी में मैं एक fan club, Pokemon fan club में गया था। उस, उस फ़ैन क्लब का जो चेयरमैन था भाई, उसने मुझे एक बाइक वाउचर दिया है। उस बाइक वाउचर से मैं एक बाइक ले सकता हूँ, एक्सचेंज कर सकता हूँ बाइक शॉप से। तो सेरुलियन सिटी में जो बाइक शॉप है उधर जाके मैं एक्सचेंज करूँगा वो बाइक वाउचर। इधर मैंने अपने एपलिन को भाई दे दिया है देखभाल करने के लिए। मैं जाऊँ क्या, पूछूँ अपना एपलिन का हाल। आ, अच्छा एक लेवल बढ़ा है अभी तक उसका। नहीं मुझे नहीं चाहिए, अपने पास रखो अभी एपलिन को, मैं बाद में कभी आऊँगा, बाद में तो वापस नहीं आने वाला मैं, ऐसे ही बोल दिया। तो भाई किधर था वर्मिलियन सिटी, सेरुलियन सिटी, ये रहा सेरुलियन सिटी। तो सेरुलियन सिटी में जाके मैं भाई बाइक शॉप में जाके भाई बाइक एक्सचेंज कर लेता हूँ। अबे ये क्या है, चलो एक bike voucher, okay here we go. तो भाई हमें मिल चुका है एक बाईसाइकिल एंड मैं अपना ये बाईसाइकिल को राइड करूँगा। Thank you, come back again some time. मैं वापस क्यों आऊँगा भाई इधर, अपना काम तो हो गया इधर एंड मैं वापस नहीं आने वाला। तो अभी तक अपने पास टोटल मैंने अभी तक तीन बैच जीता है जिम बैच, एंड बहुत सारे जिम बैच चाहिए अभी मुझे, अभी फाइव और जिम बैच चाहिए, उसके बाद मैं चैलेंज कर पाऊँगा भाई लाइट फोर के मेंबर्स को। तो अपना नया बाईसाइकिल ट्राई करता हूँ मैं इधर। किधर गया अपना नया बाइक, वेयर वेयर ब्रो, ये रहा। चलो वो भाई, भाई ये बाईसाइकिल पोकेमोन जैसा दिखता है एंड बहुत फास्ट है, बहुत रियली फास्ट है। तो इधर एक ट्रेनर है एंड ये बैटल करेगी मुझसे। You have Pokemon with you, yes your mine. तो भाई मेरे पास पोकेमोन देख के ये बैटल करना चाहती है, तो चलो भाई बैटल करता हूँ मैं। तो इसके पास है एप्सोल, एप्सोल का लेवल थर्टी एट है, तो अपना पीकाचू का लेवल तो थर्टी नाइन है। अपना पीकाचू ईजिली इसे डिफीट कर देगा। तो भाई मैं कौन सा मूव यूज़ करूँ, इलेक्ट्रो बॉल, इलेक्ट नहीं भाई इलेक्ट्रो बॉल यूज़ करता हूँ मैं। एप्सोल मेगा, भाई मेगा इवॉल्व हो रहा है एप्सोल, मेगा इवॉल्यूशन देखना है मुझे एप्सोल का। भाई इसका तो <laughs> पंख निकल आया एप्सोल का। नाइट स्लैश, भाई नाइट स्लैश से बचेगा अपना पीकाचू। मुझे लगा ही था कि अपना पीकाचू नहीं बचने वाला नाइट स्लैश से। तो मैं किसे चूज़ करूँ, मैं सिंड्रिस को चूज़ करता हूँ। अपना सिंड्रिस इसे एक ही अटैक से हरा सकता है, तो मैं पायरो बॉल यूज़ करता हूँ इसके ऊपर एंड देखता हूँ भाई कितना डैमेज देता है pyro ball. Let's see bro, Absol fainted होता है कि नहीं। ओके ब्रो, अपने सिंड्रिस ने, सिंड्रिस ने डिफीट कर दिया भाई एप्सोल को, मेगा एप्सोल को। एंड चार मिलियन का लेवल ट्वेंटी नाइन हो, हो चुका है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पोकेमोन है क्वैक्सायर। क्वैक्सायर तो एक इलेक्ट्रिक टाइप पोकेमोन है, तो क्वैक्सायर को कौन हराना चाहेगा।
ड्रैगनेर तू हराना चाहेगा क्या ब्रो? तो भाई मैं क्रैक्सायर के ऊपर एक जी मूव यूज़ करने वाला हूँ, ब्रेक नेक ब्लेड। तो देखते हैं भाई क्रैक्सायर को कितना डैमेज मिलता है ब्रेक ब्रेक नेक ब्लेड से। ओह क्रिटिकल हिट लगा लेकिन बच गया वो। तो अब मैं ड्रैगन रेज से इसे डिफीट करता हूँ। भाई ये इसने स्विच करा लिया, तो मैं इसके ऊपर ड्रैगन टेल यूज़ करता हूँ। भाई इसने ड्रैगन पल्स से डिफीट कर दिया। ग्रीनिंजा तू आ जा भाई इसको डिफीट करने के लिए। तो इसके ऊपर तू आइस पंच यूज़ कर एंड गया भाई ये। अब नेक्स्ट पोकेमोन कौन है? Who is next? Bellroom. भाई बेलरूम, बेलरूम के पास टाइप एडवांटेज है, लेकिन अपना ग्रीनिंजा बहुत स्ट्रांग है भाई। वेलरूम को डिफीट कर दिया एंड अपना ग्रीनिंजा तो ब्लैक है। Okay next Pokemon Quagsire. Quagsire को ब्रो अपना ग्रीनिंजा ही हराएगा एंड क्वैक्सायर भी फेंटेड हो गया एंड ग्रीनिंजा का लेवल भाई 41 हो चुका है एंड चार्मिलियन का 30। अपना चार्मिलियन जल्दी से चारिज़ार्ड में इवॉल्व हो जाए, उसके बाद मैं मेगा इवॉल्व कर सकता हूँ अपने चारिज़ार्ड को। You डिफी deceive it, the tunnel coming up is pitch black inside. I know you will need flash to get through here. लेकिन मेरे पास फ्लैश मूव तो है नहीं, मुझे ढूंढना पड़ेगा इधर। तो ब्रो मुझे इधर एक टीएम मिला, टीएम फोर्टी, जो कि है एरियल एस अटैक। एंड ये भाई अटैक बहुत अच्छा अटैक है, aerial ace flying type attack है ये एंड ग्रास टाइप के खिलाफ बहुत काम आएगा ये। भाई कहाँ गया एरियल एस? तो एरियल एस कौन कौन सीख सकता है ब्रो? बहुत सारे लोग शायद सीख सकते हैं। नहीं ब्रो, ग्रीनिंजा एंड चार्मिलियन सीख सकता है। तो मैं ग्रीनिंजा को सिखाने वाला हूँ क्योंकि ग्रीनिंजा एक वाटर टाइप पोकेमोन है एंड ग्रास टाइप के खिलाफ ये काम आएगा। तो मुझे एक अटैक को हटाना पड़ेगा। तो भाई मैं वाटर शूरी को हटाता हूँ एंड भाई अपने ग्रीनिंजा को एरियल एस सिखाता हूँ। एंड अपना ग्रीनिंजा भी एरियल एस सीख चुका है। ओह ये कौन है भाई? वाह ग्रेट, I was bored. हाँ तो ये बोर्ड हो चुका था, तो इसे इंटरटेनमेंट चाहिए, तो मैं इसे इंटरटेन करूँगा इससे बैटल करके। तो भाई इसके पास तो मड शेल्ड है, तो मैं इसके ऊपर वाटर टाइप मूव यूज़ करता हूँ। ये बाइट यूज़ कर रहा है, बाइट से क्या होगा I don't know. तो वाटर टाइप भाई वाटर टाइप मूव ज़्यादा इफेक्ट नहीं करा इसके ऊपर। दो अटैक यूज़ करना पड़ा तब जाके ये फेंडेड हुआ। अब नेक्स्ट पोकेमोन कौन है मुझे वो देखना है भाई। तो नेक्स्ट पोकेमोन स्टीलिक्स है। तो भाई स्टीलिक्स को हराएगा अपना सिंड्रेस, सिंड्रिस, सिंड्रिस ब्रो तू यूज़ कर फायर फैंग इसके ऊपर। भाई फायर फैंग से बच गया एंड ये स्क्रैच यूज़ कर रहा है। एक और फायर फैंग यूज़ करता हूँ मैं एंड इसे डिफीट करता हूँ। तो भाई सिंड्रिस को कुछ एक्सपीरियंस मिला एंड भाई अपना रियोलू, रिओलू, रिउलू 42 लेवल का हो गया। भाई अपना रियोलू कब इवॉल्व होगा लुकारियो में? कीप it coming. हाँ ओ, ये क्या बोलना का बोलने का ट्राई कर रहा है? You sure had gut standing up to me there. अबे ये हाँ हाँ क्या लगा के रखा है। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। तो ब्रो इधर मुझे एक आइटम दिखाई दे रहा है एंड ये है ब्लैक स्लज, ये item held by Pokemon poison type. अच्छा पॉइजन टाइप का पावर अप करता है ये। ब्रो मुझे लगा कि कुछ आइटम होगा इधर, इसलिए मैं आया। हाँ ब्रिंग it on. क्या ले आने को बोल रहा है तू मेरे पोकेमोन को? तो ये डबल बैटल करेगा मुझसे। इसके पास गोलम एंड ऑनिक्स है। तो भाई मैं वाटर पल्स यूज़ करता हूँ गोलम के ऊपर एंड भाई तू फायर पंच यूज़ कर ऑनिक्स के ऊपर सिंड्रिस। तो भाई पहले फायर पंच पड़ा एंड फायर पंच से उसे कुछ फ़र्क नहीं हुआ पड़ा एंड गोलम के ऊपर वाटर पल्स पड़ा, लेकिन वाटर पल्स से ये फेंडेड हो गया। एंड ब्रो सिंड्रिस का लेवल भाई 49 हो चुका है। अपना सिंड्रिस का लेवल अप हो रहा है एंड चार मिलियन का लेवल 31। अब भाई ये ऑनिक्स गया किधर? ऑनिक्स तो छुप गया है। तो ऑनिक्स के ऊपर मैं कौन सा अटैक यूज़ करूँ? ओके एंड तू बाउंस अटैक यूज़ कर ब्रो, देखते हैं। तो भाई ये डिग अटैक यूज़ करा इसने ग्रीनिंजा के ऊपर एंड ग्रीनिंजा तो फेंडेड नहीं हुआ, लेकिन हरा दिया उसको। ओके ऑनिक्स गया ब्रो। एलान नेम था, एल अलान नेम था इसका, गया ये अलान। हाँ you beat me fair. तो क्या क्या कहना चाहता था तू? हाँ using hearty guy always love. तो भाई मुझे इधर एक बर्न हिल मिला, ठीक है, इतना भी बेकार आइटम नहीं है। एक काम करता हूँ ना, मैं रिवाइव यूज़ करता हूँ अपने पीकाचू के ऊपर एंड सुपर पोशन यूज़ करता हूँ मैं। कहाँ गया भाई? रिवाइव रिवाइव तो इधर ही था, ऊपर में है शायद। रिवाइव रिवाइव रिवाइव, बहुत सारे आइटम है अपने पास, कंफ्यूज हो रहा हो जा रहा हूँ मैं। तो मैं ड्रैगनेयर एंड पीकाचू के ऊपर रिवाइव यूज़ करता हूँ। सबसे कम ले, के, कम लेवल तो अपने चार मिलियन का है। तो सुपर पोशन किधर गया? कुछ सुपर पोशन है, दो सुपर पोशन है, तो मैं यूज़ कर लेता हूँ पीकाचू के ऊपर एंड ग्रीनिंजा के ऊपर। एंड सुपर पोशन खड़े ख़त्म हो गया, लेकिन अपने पास हाइपर पोशन है, तो मैं ड्रैगनेयर के ऊपर यूज़ करता हूँ एंड एच पी फुल करता हूँ इसका। अब चलो भाई आगे बढ़ते हैं। ये एक स्टोन, अच्छा route nine Cerulean city to rock tunnel. Who is that walking there with those good looking Pokemon? It's me bro, Phoenix. नाम नहीं सुना है क्या अपना कभी? सुनोगे भाई जब मैं फेमस हूँगा तब। तो भाई साउथलैंड एंड वीवेल दोनों ही आइस टाइप पोकेमोन हैं। तो भाई अपना ड्रैगनेयर सबसे पहले अपना पीकाचू अटैक कर भाई इसके ऊपर, डिग अटैक। एंड ड्रैगनेट तू अटैक मत कर, तू स्विच कर ले सिंड्रिस से, क्योंकि ये सारे आइस टाइप पोकेमोन हैं एंड तेरा मतलब तुझसे ज़्यादा पावरफुल है। वर्क अप यूज़ कर रहा है ये। ओके तो भाई फायर पंच यूज़ करता हूँ मैं इसके ऊपर, स्काउट लैंड के ऊपर। अबे इसने कौन सा अटैक यूज़ किया जो पीकाचू को फेंटेड ही कर दिया इसने। रिटेलिएटेड। ओके क्रिटिकल हिट लगा लेकिन ज़्यादा डैमेज नहीं मिला अपने सिंड्रेस को। तो भाई अब कौन आएगा उसको हराने? रियोलू तू आ जा भाई, तू दिखा अपना पावर। फोर्स प्लाम यूज़ कर भाई इसके ऊपर, वीवेल के ऊपर, एंड तू बाउंस अटैक यूज़ कर इसके ऊपर। भाई रायलू के ऊपर इसने अटैक यूज़ किया लेकिन रायलू ने भाई वीवेल को डिफीट कर दिया। ठीक है रियूलू, रियूलू भाई रायलू बोल रहा हूँ मैं इसको, रियूलू। ओके भाई ये बंद से फेंटेड होना चाहिए था। तो फिर मैं इसके ऊपर फोर्स प्लाम यूज़ करता हूँ। भाई बाउंस मिस हो गया अपने, अरे यार रियूलू फेंडेड हो गया लेकिन बंद से गया भाई वो। ड्रैगनेर का लेवल अप हुआ, थर्टी एट हो चुका है उसका लेवल। ठीक है एंड ग्रीन निंजा का लेवल फोर्टी टू, ग्रीन निंजा का भी लेवल हुआ। एंड ये सब्स्टिट्यूट सीख रहा है भाई, सब्स्टिट्यूट मत सीख तू, क्या करेगा सब्स्टिट्यूट सीख के, मत you, use कर भाई सब्स्टिट्यूट, नहीं ब्रो मत यूज़ कर सब्स्टिट्यूट। एंड चार्मिलियन का लेवल थर्टी टू। ओके ब्रो अपने पोकेमोन का लेवल अप हो रहा है। एंड ये फ्लेम बर्स्ट सीख रहा है भाई, सिखाऊं क्या मैं इसको? फ्लेम बर्स्ट सिखा देता हूँ मैं, स्मोक स्क्रीन को हटा के फ्लेम बर्स्ट सिखा रहा हूँ अपने चार्मिलियन को। आउट लाइक लाइट। अभी फेंटेड क्या कौन हुआ है? पीकाचू हुआ है शायद फेंटेड। कीप वॉकिंग, वॉक तो करूँगा मैं, तुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है। तो रिवाइव यूज़ कर लेता हूँ मैं पीकाचू के ऊपर एंड रियूलू के ऊपर। मुझे कुछ रिवाइव ख़रीदना ही चाहिए था ब्रो, ज़्यादा करके, इतने रिवाइव से काम नहीं होगा, मुझे कुछ और रिवाइव ख़रीदना चाहिए था। Okay bro hyper potion and Riolu के ऊपर भी हाइपर पोशन यूज़ करता हूँ मैं। ओके I am done. अब चलो भाई आगे बढ़ते हैं। इधर भी एक ट्रेनर है एंड ये तो मुझे बग ट्रेनर लग रहा है, bug type trainer. I got up early every day to raise my Pokemon from cocoons. मुझे लगा ही था कि ये बग टाइप ट्रेनर है। एंड देखते हैं भाई कौन सा बग टाइप पोकेमोन है इसके पास। तो फर्स्ट है भाई Beedrill, bug type Pokemon Beedrill है जिसका लेवल थर्टी एट है। तो भाई इसके ऊपर तू स्पार्क अटैक यूज़ कर पीकाचू। अभी ये मेगा इवॉल्व कर रहा है भाई, इससे बच के रहना पड़ेगा। एंड इसने पीकाचू को फेंटेड कर दिया भाई। अपना पीकाचू के बहुत ही कमज़ोर है ब्रो। तो भाई मैं चार मिलियन को यूज़ करता हूँ, मैं अपने चार मिलियन का पावर देखना चाहता हूँ। तो भाई इसके ऊपर मैं फायर फैंग यूज़ करता हूँ। भाई ये पॉइजन जैप यूज़ कर रहा है एंड पॉइजन जैप से इसने चार मिलियन को भी फेंटेड कर दिया। तो भाई इन दोनों का बदला लेने कौन आएगा? रियूलू आएगा भाई बदला लेने इन, इन लोगों का। तो भाई इसके ऊपर फोर्स फ्लैम यूज़ करो। भाई इसका पॉइजन से आप सच में स्ट्रांग है क्या भाई? इसने मेरे तीन पोकेमोन को फेंटेड कर दिया। ये ले भाई पायरो बॉल एंड गया। ये कौन है भाई? मैं किसी को नहीं छोड़ने वाला है। ठीक है भाई डिफीट कर दिया। What what a total waste of time. I have to collect more than bug to get stronger. अभी तुझे ये अक्कल आया ब्रो। तो फिर अब मुझे इधर तीन रिवाइव यूज़ करना पड़ेगा। भाई अपना पीकाचू तो बहुत कमज़ोर निकला भाई, किसी से भी हार जा रहा है ये। ओके ब्रो, रिवाइव यूज़ करने का टाइम आ चुका है। एंड चार मिलियन रिवाइव हो जाओ ब्रो। अपना चार मिलियन जब भाई चार हज़ार में इवॉल्व होगा तब आएगा मज़ा इससे बैटल करवाने में। तो किधर गया bro? Hyper potion, hyper drugs. Okay अब चलो आगे बढ़ते हैं भाई। मैंने उधर एक आइटम देखा था, मुझे उस आइटम को लेना है। एंड क्या है ये? टॉक्सिक प्लेट। ये item held by Pokemon. It's a stone table that boost the power of poison type move. तो ये पॉइजन टाइप पोकेमोन का मूव को बढ़ा देता है, लेकिन मैं इसे यूज़ नहीं करने वाला, इसे तो मैं बेच दूंगा। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। एक और मिल गया मुझे bug type trainer. Go my super bug Pokemon. तो भाई देखते हैं इसका सुपर बग पोकेमोन जो कि है बटरफ्री, जिसका लेवल थर्टी नाइन है। तो भाई इसके ऊपर मैं इलेक्ट्रो बॉल यूज़ करता हूँ। अब इसने स्विच कर लिया, तो अब मैं किसको चूज़ करूँ? ड्रैगन एयर भाई तू आ जा एंड इसे दिखा भाई। इसके ऊपर ड्रैगन टेल यूज़ करता हूँ एंड ड्रैगन रेज। भाई ये मेगा इवॉल्व हो गया एंड इसने ड्रैगन एयर को फेंडेड कर दिया। सिंड्रेस भाई तू आ जा अपना स्ट्रॉन्गेस्ट गाय। इसके ऊपर फायर पंच यूज़ कर। बटरफ्री गया भाई एंड सिंड्रिस का लेवल हो चुका है फिफ्टी एंड पीकाचू का फोर्टी। कर्स्टल भाई तू भी नहीं बचने वाला अपने सिंड्रिस से। निंजा एक्स तू भी नहीं बचेगा भाई। इसके सारे सुपर बग पोकेमोन को मैंने डिफीट कर दिया एंड अपने चार मिलियन का लेवल थर्टी थ्री हो गया। माय बग्स, तुम्हारे बग्स को क्या हुआ? If you don't like bug Pokemon you bug me. ये कैसा लॉजिक है भाई? इसका लॉजिक कुछ अलग ही है। I am taking the rock tunnel to get to go to Lavender. मैं भी ले रहा हूँ भाई रॉक टनल लेवेंडर जाने के लिए। तो भाई तेरे पास गोल्ड डक है, अब आया ना पीकाचू के लिए अपोनेंट। तो भाई पीकाचू यूज़ कर स्पार्क अटैक। एंड भाई गोल्डक के ऊपर ज़्यादा स्पार्क अटैक इफेक्ट नहीं करा, वो पैरालाइज हो गया, लेकिन भाई उसे फेंटेड नहीं कर पाया अपना पीकाचू एक अटैक से। इस बार कर दिया इसने, दो मूव यूज़ करना पड़ा इसको। एंड गोल्डक तो गया भाई। एंड रियूलू का लेवल फोर्टी थ्री हो चुका है। अब नेक्स्ट पोकेमोन कौन है bro? Who is next? Oh Ursaring.
इलेक् इलेक्ट्रायन इलेक्ट्रायन भाई। अब अपना इले ओ भाई इसने एक ही अटैक से फेंटेड कर दिया पीकाचू को। तो इससे कौन हराएगा ब्रो? अपना सिंड्रिस हराएगा। इसको दिखाएगा कि असली पावर होता क्या है भाई। फायर पंच, अबे ये फायर पंच से बच गया। बाउंस एंड बर्न से फेंटेड हुआ है। म्यूस्टिक, म्यूस्टिक को भाई ग्रीनिंजा पे लेगा। ग्रीनिंजा भाई एरियल एस यूज़ कर इसके ऊपर। एंड आइस पंच, ओ आइस, ये तो आइस टाइप है। Low kick, water pulse, aerial ace, okay एक को तो डिफीट किया इसने। एंड ग्रीनिंजा का लेवल 43 हो गया ब्रो। नेक्स्ट पोकेमोन कौन है ये? भाई एरियल एस गया ये भी। एंड चार्मिलियन का लेवल 34 हो गया। भाई मेरे सारे बहुत सारे पोकेमोन फेंटेड हो चुके हैं, दो शायद। Can't measure up, are you off to rock tunnel to? या ब्रो मैं भी जा रहा हूँ रॉक टनल में। तो भाई रिवाइव कर देता हूँ मैं पीकाचू को एंड ड्रैगनेयर को। ये लोग ज़्यादा ही फेंटेड हो रहे हैं भाई, इनको मुझे केयरफुली यूज़ करना पड़ेगा बैटल में। एंड मेरे पास ज़्यादा रिवाइव भी नहीं बचा, तो मैं ज़्यादा यूज़ भी नहीं कर पाऊँगा रॉक टनल में। तो भाई मुझे कुछ रॉक कुछ ज़्यादा ख़रीद लेना चाहिए था items, revive and hyper potion. मुझे लगा कि इतने में से काम हो जाएगा, लेकिन भाई मुझे बहुत सारा चाहिए। तो भाई मैं इन दोनों को दे देता हूँ हाइपर पोशन एंड सिंड्रेस को भी, सिंड्रेस को भी। अब चलो भाई आगे बढ़ते हैं। इस बग ट्रेनर से तो शायद मैंने बैटल किया था, या ये तो भाई आ, हाँ हाँ आर यू ए लिटिल क्या थगी, what you mean that भाई। इसके पास क्रोकोडाइल है ब्रो, इसके पास कूल पोकेमोन है क्रोकोडाइल। भाई इसने कंफ्यूज कर दिया, लेकिन वाटर पल्स से ये बचेगा नहीं। मुझे आइस पंच यूज़ करना चाहिए था इसके ऊपर। ओके क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल गया भाई। नेक्स्ट पोकेमोन माचाप है। माचाप के ऊपर एरियल एस एंड माचॉक, माचॉप नहीं भाई माचॉक था वो, माचॉक गया भाई। अब नेक्स्ट पोकेमोन कौन है? ओ पीकाचू का लेवल अप हो गया, पीकाचू का लेवल 41 हो गया ब्रो। नेक्स्ट पोकेमोन है ये ग्लाइसर। भाई ग्लाइसर के ऊपर मैं आइस पंच यूज़ करता हूँ। आइस पंच शायद एक्रोबैटिक्स यूज़ करा भाई इसने एंड ग्रीनिंजा को फेंटेड कर दिया भाई। अब ग्लाइसर को हराएगा अपना सिंड्रेस, क्योंकि अपने सिंड्रेस के पास टाइप एडवांटेज है। फायर पंच यूज़ कर, ओ भाई फायर, फायर पंच को भी इसने से लिया। एक और फायर पंच एंड गया भाई ये। एंड अपना सिंड्रेस का लेवल भाई फोर्टी फिफ्टी वन हो चुका है उसका लेवल अप भाई 51 का हो गया। What's that? That's my Pokemon bro. हाँ किड शुड बी टफ।
ओके रिवाइव यूज़ करने का टाइम आ चुका है अपने ग्रेनिंजा के ऊपर। वेयर्स रिवाइव ब्रो ये रहा। एंड मेरे पास ज़्यादा रिवाइव भी नहीं बचा है फाइव रिवाइव बचा है। इनको मुझे केयरफुली यूज़ करना पड़ेगा। फाइव नहीं, चार चार रिवाइव बचा है अभी। अभी मैं चार पोकेमोन को ही रिवाइव कर पाऊँगा। एंड हाइपर पोशन भी ज़्यादा बचा नहीं है अपने पास। ठीक है ब्रो अब आगे बढ़ते हैं। इधर एक और ट्रेनर मिल गया मुझे। Don't you dare patronise me patronise का मीनिंग क्या होता है ब्रो मुझे सर्च करना पड़ेगा गूगल में। तो इसके पास भाई कौन है? ये फेरी टाइप है शायद। तो मैं ग्रेनिंजा को चूज़ करता हूँ। एंड इसने मेगा इवॉल्व कर लिया भाई। तो मैं इसके ऊपर हाइड्रो वॉट्रेक्स यूज़ करूँगा अपना जी मूव एंड भाई ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं करा। आइस पंच आइस पंच काम कर रहा है एक और आइस पंच भाई ये फेंटेड ओके फेंटेड नहीं किया इसने। एंड भाई बहुत सारा एक्सपीरियंस मिला है एंड ग्रेनिंजा का लेवल हो चुका है फोर्टी फोर ठीक है भाई। एंड ड्रैगनेर का लेवल थर्टी नाइन भाई लेवल लेवल अप ही लेवल अप हो रहा है। एक्वाटेल सीख रहा है ये। सिखाऊं क्या मैं इसको एक्वाटेल वैसे ड्रैगन टेल का पावर कितना है? सिक्सटी एंड एक्वाटेल का नाइन्टी थंडर वेव भाई थंडर वेव एक काम करता हूँ मैं। थंडर वेव को हटा के भाई एक्वाटेल सिखा रहा हूँ अपने ड्रैगनेर को मैं। एंड अपने ड्रैगनेर अब एक्वाटेल सीख चुका है। एंड चार मिलियन का भी लेवल अप हो गया, उसका लेवल थर्टी फाइव हो गया। एंड रियूलू का लेवल फोर्टी फोर भाई लेवल ही लेवल अप हो रहा है। No you are too much too much what you mean too much you are obviously talented good luck to you thank you तो भाई इधर डायनामैक्स टेन है। There energy pounding out of the den will you like look inside ज़रूर। अब मैं जाऊंगा भाई इधर मैं के साथ। चलो देखते कौन है। ओह क्वैक्सायर तो भाई इसके ऊपर एक काम करता हूँ, मैं भी डायनामैक्स कर हो सकता हूँ ना। मैक्स क्विक यूज़ करता हूँ और मैं डायनामैक्स होता हूँ इसके ऊपर अटैक करता हूँ भाई। इसके ऊपर मुझे मैक्स लाइटनिंग यूज़ करना पड़ेगा, तभी कम्बस्किन भाई मैक्स वोल्ट्रैक्स भाई मैक्स वोल्ट्रैक्स अटैक लग जाए इसके ऊपर। भाई ये पीकाचू को नहीं हरा सकता। मैक्स वोल्ट्रैक्स भाई ये मैक्स वोल्ट्रैक्स लग क्यों नहीं रहा? भाई इसने नॉर्मल भाई इलेक्ट्रिक ट्रेडर यूज़ करके जाता हूँ, इलेक्ट्रिक टाइप का पावर अप कर देता हूँ मैं। इसने पीकाचू को फेंडेड कर दिया, अब मुझे किसको बुलाना पड़ेगा? अब मैं किसको चूज़ करूँ? ग्रेनिंजा ड्रैगनेर भाई तू आ जा, तू एक काम कर, तू इसके ऊपर ब्रेक नेक ब्लेड्स यूज़ करके देख भाई। ओ भाई ये ब्रेक नेक ब्लेड से भी बच गया। I don't know मैं इसको हरा पाऊँगा कि नहीं। इसके ऊपर मैं एक्वाटेल ट्राई करता हूँ। ये ड्रेन केस यूज़ कर रहा है भाई। मैक्स क्विक ड्रैगन रेज ड्रैगन रेज भी काम नहीं कर रहा भाई, इसका लेवल भी ज़्यादा नहीं है तो इसको मैं हरा क्यों नहीं पा रहा। ग्रीन निंजा ब्रो कुछ कर यार, हाइपर पोशन यूज़ करता हूँ मैं ग्रीन निंजा के ऊपर। एंड ग्रीन निंजा भाई इसको डिफीट करना पड़ेगा तुझे, कुछ भी हो जाए। ओ भाई जी मूव यूज़ नहीं कर सकता मैं इसके ऊपर, तो आइस पंच यूज़ करता हूँ मैं। एंड आइस पंच काम नहीं, ओके अब शायद ये फेंडेड होगा। एरियलेस, ओ एरियलेस काम करा भाई। चलो इसको मैं कैच करने का ट्राई करता हूँ, क्या पता मैं इसको कैच कर लूँ, I don't know bro. मैं ग्रेट बॉल यूज़ करके देखता हूँ। ओके कैच कर लिया भाई हमने इसे। कुछ पोकी बॉल्स मिला मुझे एंड कुछ बेरीज, थंडरस्टोन भी मिला क्या? मैंने कुछ देखा भाई, थंडरस्टोन मिला मुझे। अगर थंडरस्टोन मिला है तो मैं पीकाचू को, या ब्रो पीकाचू को मैं इवॉल्व करूँ क्या? उसको रिवाइव देना पड़ेगा तब जाके मैं कर सकता हूँ उसको रिवाइव। लेकिन मैं सोच रहा हूँ नहीं करूँगा मैं उसको रिवाइव, क्योंकि पीकाचू पसंद है मुझे इसीलिए। अभी 25 मिनट हो चुका है एंड मैं अभी तक इसको रिकॉर्ड ही करे जा रहा हूँ, मेरा ध्यान ही नहीं था। तो भाई रूट 10 में आ चुका हूँ मैं एंड इधर मैं गेम को सेव करने वाला हूँ। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में। अगर तुम्हें ये गेम प्ले वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक। सायोनारा।